सद्गुरु श्रीद्णानेश्वर्चरण का मलोव शरणम प्रपद्दे भक्त निरंतर भगवान का चिंतन करते लेता है और इस चिंतन में उसके वेप्रभु उसे अनेक अवस्थाओं में भाव के विभिन्नस्तरों में अनेक रूपों में दर्शन देते रेते हैं प्रभुतुम मदन मनोहर धाम वे कितने सुन्दर है कोटी मनोजलजावनी हारे ऐसा वर्णन उनका संतों ने किया कोटी कोटी कामदेव भी जिनके सामने लज्जित हो जाते हैं ऐसे वे प्रभु कभी भगवती राधिकाजी के श्याम के रूप में तो कभी भगवती रुक्मनी जी के कृष्ण के रूप में तो कभी भगवती जानकी के सीता जी के राम के रूप में प्रतीत होते हैं वे उन रूपों में प्रतीत होने वाले दर्शन देने वाले उन भगवान का वणन करती में श्री महराज केते हैं चाहे जितने ये रूप हैं एक बात तो मैं नरंतर अनुव कर रही हूँ और वो ये कि सारा सौंधर्य आप में हैं और ये सौंधर्य कामदेवों को भी लज्जित कर देने वाला है इसलिए भगवान के उस लावणन का सौंधर्य का उस आस्वाद्य रूप का निरूपन करते हुए महराज भगवान से निवेदन करते हैं प्रभू तुम मदन मनोह रधाम प्रभू तुम मदन मनोह रधाम प्रभू तुम मदन मनोह रधाम मदन मनोह रधाम मदन मनोह रधाम मदन मनोह रधाम प्रभू तुम मदन मनोह रधाम रुख मनी के हो शाम क्रिष्ण तुम रुख मनी के हो शाम क्रिष्ण तुम जानकि के हो राम जानकि के हो राम मदन मनों हरधाम प्रभु तुम मदन मनों हरधाम ध्यान ज्यान ते योगी ध्यावत ध्यान ज्यान ते योगी ध्यावत हरो हमारे काम हरो हमारे काम मदन मनों हरधाम प्रभु तुम मदन मनों हरधाम तुम मनों हरधाम को योगी ध्यावत ज्यान ज्यानेश्वर द्यावत अजया श्री हरीको, श्री हरेको, हरेको, श्री हरेको, ज्ञानेश्वर कन्याश्री हरी को बिन तिकरत लेना बिन तिकरत लेना मदन मनो हरधां रभू तुमा मदन मनो हरधां मदन मनो हरधां प्रभू तुमा मदन मनो हरधां मदन मनो हरधां मदन मनो हरधां झाल झाल